नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं cuet pathshala. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल नहीं होने वाला क्योंकि ये हम सभी लोग के व्यक्तिगत भावनाओं से संबंधित है और शायद ये सबसे ज़्यादा वो लोग ही महसूस कर सकते हैं जिनको ये क्षण कुछ ही समय बाद जीने को मिलने वाला है। वैसे कुछ बहुत भाग्यशाली लोग भी होंगे जो कि पिछले साल ही अभी डिग्री प्राप्त किए और इस साल फिर से उन्हें डिग्री मिलने जा रहा है। आपको मैं बता दूं, एक ऑफिशियल नोटिस है, ये पीछे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, BHU के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल्स बताया गया है। हम लोग का जो दीक्षांत समारोह है उसकी तिथि घोषित कर दी गई है, वो है 16 दिसंबर से। यानी आप सभी लोग के लिए एक बहुत ही गर्व का क्षण है। जो छोटे हमारे भाई बहन हैं वो सोच रहे होंगे कि भैया लोग इतने एक्साइटेड क्यों हो रहे हैं, भैया लोग आज इतने इस क्षण के लिए इतना उत्तेजित क्यों हैं, क्यों इंतजार कर रहे थे बेसब्री से। मैं बता दूं कि आप लोग उस क्षण के लिए ज्यादा नहीं, बस 16 तारीख को किसी भी ड्रेस में आप वहां उपस्थित होके बस देखिएगा कि जिनको डिग्री मिलने जा रही है वो अपनी उस प्रसन्नता को, अपनी उस खुशी को, अपनी हैप्पीनेस को कैसे बयां कर रहे हैं। रियली मैं बता दूं, हम लोगों ने काफी मेहनत से जो पूरा अपना वार्षिक पाठ्यक्रम है उसको पूरा करते हैं और इस पूरे पाठ्यक्रम, पूरे सिलेबस को जब हम कंप्लीट करते हैं तो डिग्री के तौर पे एक बहुत ही मेमोरेबल जो क्षण है वो जीने का मौका मिलता है। और ये काशी विश्वविद्यालय का दीक्षांत समारोह फाइनली 2023 16 दिसंबर को होने जा रहा है। आप सभी लोग आमंत्रित हैं, जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, जो हमारे सहपाठी हैं, जो हमारे यूजी के बच्चे थे जो अपनी डिग्री कंप्लीट कर ली और उनको जाकर डिग्री मिलने जा रही है, तो वो सभी लोग अपने इस स्टेटस पे, अपने सोशल मीडिया पे अपनी भावनाएं लिखें, इस वीडियो के कमेंट में भावनाएं लिखें, इस वीडियो को शेयर करें। और मैं तहे दिल से आप सभी को आमंत्रित करता हूं। हम सभी आमंत्रित करते हैं एक दूसरे को, एक दूसरे के लिए बहुत सारा प्यार और सम्मान देते हैं। और हाँ, एक लास्ट ईयर का थोड़ा सा एक क्षण है मैं दिखाना चाहूंगा क्योंकि वो मेरे लिए बहुत मेमोरेबल है। मैं उस समय भी स्टेटस पर अपने लिखा था कि शायद ये पूरे जीवन में नहीं भूल पाऊंगा। और ये सुखद अनुभव जो है 2023 के 16 दिसंबर को फिर से मुझे अनुभूति होने वाली है। ऐसे बहुत सारे भाग्यशाली लोग होंगे जिनको विश्वविद्यालय के दो बार दीक्षांत समारोह में डिग्री मिलने जा रही है। और वैसे आप यदि BHU के एलुमनाई हैं तो इस अनुभव को महसूस आराम से कर सकते हैं। और हाँ, अपने गार्जियन को भी आप उस पल का हिस्सा बना सकते हैं। ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो हम लोगों ने अपने सीनियरों से देखा है, सीखा है, जाना है। तो आप सभी लोग आमंत्रित हैं। और मालवीय जी के इस बगिया में हम लोग फूल बन के खिले और अपनी जो ज्ञान की सुगंध है उसको हम लोगों ने प्रवाहित किया। मुझे बहुत खुशी है कि इतना बढ़िया पाठ्यक्रम पूरा करने के बाद, इतने अच्छे से पढ़ाई करने के बाद, थोड़ा अप डाउन खट्टा मीठा सब था, उन सबको जीने के बाद फाइनली जो एक सुखद अनुभव के तौर पे हमें वो अपना एक प्रशस्ति पत्र मिलने वाला है, एक डिग्री मिलने वाला है, उसके लिए BHU को बहुत बहुत धन्यवाद। मालवीय जी को तो एकदम दंडवत प्रणाम, उन्होंने जो हमें दे दिया वो पूरे आने वाली पुश्तें नहीं भूल पाएंगी। तो हम लोग तो बहुत छोटे से बस छात्र हैं जो उनका प्यार और उनका सानिध्य, उनका आशीर्वाद इस विश्वविद्यालय के तौर पे हमें आज तक मिलता आ रहा है। अब मैं वो क्लिप दिखा देता हूँ जल्दी से, ठीक है। एक्चुअली मैं एक्साइटेड हूँ, डेट को सुनने के बाद सबके अंदर एक्साइटमेंट आ जाता है, तो मेरे अंदर भी वो एक्साइटमेंट आ गया है कि अरे भाई इतना बढ़िया पल दोबारा जीने को मिलेगा। वो डीजे पे डांस और सबसे इम्पोर्टेंट हमारा वो जो ड्रेसअप है, जो लुक है, हमारा उतरिया और हमारा और फिर लड़कियों की जो ड्रेसअप है वो बहुत यूनिक है। मुझे लग रहा है शायद ही किसी विश्वविद्यालय में उस तरह के ड्रेसेज होते हैं, और ऊपर से वो डांस वांस, वो मोमेंट बहुत मेमोरेबल होता है। हम लोग उसको बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि जीने का दोबारा मौका मिले, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो का थोड़ा सा एंजॉय ले, ओके, प्ले कर देता हूँ।
मधुर मनोहर अतीव सुंदर ये सर्व विद्या की राजधानी, राजधानी। मधुर मनोहर अतीव सुंदर ये सर्व विद्या की राजधानी, राजधानी। ये तीनों लोकों से न्यारी काशी, सुज्ञान धर्म और सत्य राशि, बसी है गंगा के रम्य तट पर, ये सर्व विद्या की राजधानी।
तो फाइनली ये एक सुखद अनुभव जो हमें आने वाले 16 दिसंबर को मिलने वाला है, उन सभी में आप सभी आमंत्रित हैं, आप आए और इस क्षण को एंजॉय करें और अपने यादों के पन्नों में उसे सजो के रखें। बहुत सारी शुभकामनाएं, हर हर महादेव। बहुत सारी शुभकामनाएं, हर हर महादेव।